नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बताएंगे एक से सौ तक के नंबर में एक कितनी बार आता है या 201 से लेकर 300 के बीच में नंबर में एक कितनी बार आता है, दो कितनी बार आता है, तीन कितनी बार आता है। दोस्तों अक्सर परीक्षाओं में इस टाइप के जो प्रश्न है पूछ लिए जाते हैं। अगर आपको पहले से अगर पता होगा इनका रूल तो आपका टाइम भी कम फील होगा और आप जल्दी से लगा देंगे। लेकिन अगर आपको पहले कभी लगाई नहीं है ऐसे तो काउंटिंग करेंगे तो काफ़ी आपका टाइम भी बर्बाद हो जाएगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए पहला प्रश्न में हमने लिखा हुआ है एक से लेकर सौ तक के नंबर में। अब आपको दोस्तों ये पता होगा जीरो से लेकर नौ तक के ही यानी कुल दस अंकों का यूज किसी भी नंबर को लिखने के लिए किया जाता है। यहाँ पर देखिए पूछा गया है एक से लेकर सौ तक के बीच में अगर पूछेगा एक कितनी बार आता है तो आप बताएंगे इक्कीस बार आता है। दोस्तों इक्कीस बार इसलिए आता है, गिनती हम एक से स्टार्ट करेंगे, एक के बाद दो आएगा और लास्ट का जो नंबर हमारा होगा सौ आएगा। तो सौ तो एक हमारा एक इसमें भी शामिल हो जाएगा, ठीक है ना, याद रखिएगा। इसी वजह से यहाँ पर हमारे इक्कीस बार हो जाते हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं दो की, दो की बात करें या तीन की बात करें या चार की या पाँच की या छः की या सात की या आठ की या नौ की, अगर इनके अलावा एक को छोड़कर, ठीक है, और बाकी जितने भी नंबर बचते हैं और जीरो को भी छोड़कर, ठीक है ना, तो दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, अगर हम इनकी बात करेंगे तो हम ये बताएंगे एक से लेकर सौ तक के बीच में बीस बार आएगा। कितनी बार आता है दोस्तों? बीस बार आता है। अगर हम जीरो की बात करते हैं तो देखिए दस में एक जीरो हमारा आएगा, ठीक है ना। इसी प्रकार से सौ में हमारे लास्ट में क्या होगा, दो जीरो हमारे आ जाते हैं। इसका मतलब दस दस के अगर हम नंबरिंग कर लेते हैं एक से लेकर दस तक, फिर ग्यारह से लेकर बीस तक, इस तरीके से आप देखेंगे पहले वाली लाइन पे एक जीरो आएगा, इस तरीके से नौ हमारे और हो जाएंगे तो नौ जीरो तो आपको दिख ही रहे हैं, नब्बे तक तो हमारे नौ जीरो साफ साफ दिख रहे हैं। लेकिन जैसे ही दोस्तों हम हंड्रेड की बात करेंगे, हंड्रेड में हमारे दो जीरो आएंगे, इसलिए यहाँ पर होता कितना है, ग्यारह बार हो जाता है। तो ये भी याद रखिएगा, कभी-कभी जनरली प्रश्न पूछ लिया जाता है एक से लेकर सौ तक के नंबर में एक कितनी बार आएगा, आप बताएंगे इक्कीस बार आएगा। बाकी सभी नंबर जैसे दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये हमारे बीस बार आएंगे। अगर हम जीरो की बात करते हैं तो जीरो हमारा कितनी बार आता है, ग्यारह बार आता है। चलिए उम्मीद है दोस्तों समझ गए होंगे। चलिए थोड़ा सा और अच्छे से अब बढ़ाते हैं नंबर को हल्का सा। यहाँ पर देखिए पूछा गया है एक सौ एक से लेकर दो सौ तक के नंबर में। अब देखिए यहाँ पर अब हमारी स्टार्टिंग कहाँ से होगी फ्रेंड्स, एक सौ एक से स्टार्टिंग होगी और ये सीरीज इस तरीके से हमारी चलेगी।
ठीक है ना, एक सौ कितना आएगा, निन्यानवे भी आएगा, ठीक है ना, और दो सौ भी आएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर देखिए कैसे निकालेंगे। बाकी आपको देखिए डायरेक्ट याद अगर रखना चाहते हैं तो याद रखिएगा एक जो होता है 119 बार आता है। अब आपको बता दें 119 बार हुआ कैसे, थोड़ा सा वो भी आपको पता हो जाना चाहिए। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए 101 है, यानी सभी में एक एक तो आएगा ही 199 तक। आप देख रहे हैं ध्यान से 101, 102, 103, ठीक है ना, यानी सैकड़ा जो लिखा हुआ है ये इकाई होता है, दहाई यानी सैकड़ा, यानी हर जगह सैकड़ा यानी तीसरे स्थान पर जो नंबर आ रहा है पूरे एक से लेकर एक सौ निन्यानवे तक तो आएगा ही। अगर हम सैकड़े को अगर हटा दें तो आप यही कहेंगे एक से लेकर निन्यानवे तक हमारी काउंटिंग हो गई, एक से लेकर निन्यानवे तक। इसका मतलब निन्यानवे तो आपके रहेंगे ही। अगर हम बात करते हैं 101 से लेकर 200 तक के नंबर में, तो एक तो निन्यानवे बार रहेगा ही, क्योंकि सैकड़ा के स्थान पर एक तो आ ही रहा है। अब आपका अगर बेसिक क्वेश्चन अगर हम पूछ लें एक से लेकर निन्यानवे में बताइए एक कितनी बार आता है, तो आप बताएंगे 20 बार आता है। देखिए दोस्तों एक से लेकर 100 तक में अगर हम बात करेंगे एक कितनी बार आता है, तब 21 बार आता है, क्योंकि 100 में भी हमारा एक काउंट हो जाता है। बट अगर एक से लेकर निन्यानवे तक की बात करेगा तो एक दो तीन कोई भी नंबर होगा, सिर्फ जीरो को छोड़कर बाकी सभी नंबर जितने भी होंगे हमारे कितनी बार आएंगे, 20 बार आएंगे, ठीक है ना, एक से ले, एक से लेकर निन्यानवे तक के बीच में। और अगर हम बात करते हैं एक से निन्यानवे के बीच में, अगर हम बात करते हैं कि जीरो कितनी बार आएगा, तो देखिए सौ वाला दो जीरो हम कम कर देंगे, यानी नौ बार बताएंगे, ठीक है ना। ये भी याद रखिएगा, कभी-कभी प्रश्न को इस तरीके से भी घुमा सकता है। एक से लेकर निन्यानवे के अगर हम बीच में बात करते हैं, एक से लेकर अगर निन्यानवे के बीच में बात करते हैं तो जीरो हमारे कितनी बार आएंगे, नौ बार आएंगे, ठीक है। जीरो की संख्या नौ बार होगी। और इसके अलावा अगर हम और भी नंबर की बात करते हैं, या दो है, तीन है, कोई भी नंबर ले लीजिए, वो हमेशा बीस बार ही आएगा। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं एक सौ, यहाँ पर सौ तो है नहीं, इसलिए यहाँ पर देखिए बीस बार ही रहेगा। तो निन्यानवे में से दोस्तों बीस और ऐड कर देंगे तो ये हमारा कितना आ जाएगा, एक सौ उन्नीस आ जाएगा, जो कि हमने ऊपर लिखा हुआ है। तो आप सीधे इस तरीके से भी याद रख सकते हैं एक सौ एक से। अगर यहीं पर दोस्तों अगर पूछ लिया जाता है दो सौ एक से लेकर, ठीक है ना, तीन सौ तक के नंबर में, अब यहाँ पर देखिए हमेशा सैकड़े में दो दो तो आएगा ही, तो उसमें भी यही आंसर हमारा हो जाएगा एक सौ उन्नीस बार। अगर हम बात करते हैं तीन सौ एक से लेकर चार सौ के बीच में, उसमें क्या पूछेगा, तीन पूछेगा, क्योंकि तीन हमारा हर जगह सैकड़े में आएगा चार सौ को छोड़कर, तो इसका भी आंसर हमारा एक सौ उन्नीस बताएंगे। बाकी जि-, जितने भी नंबर हमारे बचेंगे उसमें कितनी बार आएगा, बीस बार आएगा। अगर दोस्तों दो की बात अगर हम करते हैं, दो की, तो यहाँ पर देखिए जैसे ही हमारा दो है और लास्ट में भी हमारा दो सौ आ रहा है, इसीलिए यहाँ पर एक बढ़ जाता है। वैसे तो बाकी नंबरों पे एक सौ निन्यानवे तक तो हमारा बीस बार ही आता, ठीक है ना। लेकिन यहाँ दो सौ देखिए, जैसे एक हमारा स्टार्टिंग से था और लास्ट में आया था सौ, तो उसका हमने एक अकाउंट किया था। उसी प्रकार यहाँ इंड जो है दो सौ यानी दो नंबर से हो रहा है, तो इसका मतलब दो में एक नंबर बढ़ा देंगे, यानी इक्कीस बार आएगा, ये भी याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर देखिए पूछा गया 201 से लेकर 300 तक के नंबर में दो कितनी बार आता है। अब देखिए वही सीधी सी बात है, दो से स्टार्टिंग कर रहे हैं, यानी 201 से लेकर, याद रखिएगा 201 से लेकर 299 तक, 299 तक, और यहाँ पर 300 कोई मतलब ही नहीं है, तो 299 तक। अब देखिए यहाँ पर हमारे 201 यानी दो तो हमारा रहेगा ही, ठीक है ना, सैकड़ा पे, और कितनी बार निन्यानवे टाइम जा रहा है, यानी निन्यानवे बार तो दो आएगा ही। इसके बाद हम जैसे बताए थे एक से लेकर निन्यानवे तक के बीच में दो कितनी बार आता है, तो आप कहते थे बीस बार आता है, यानी वही रूल यहाँ पर भी लग जाएगा। कोई भी कितना भी बड़ा नंबर हो आपको इसी तरीके से बताना है, यानी निन्यानवे और बीस को हम जोड़ देंगे तो हम बोल देंगे दो हमारा कितनी बार आया है, एक सौ उन्नीस बार आता है। अगर दोस्तों तीन की बात करते हैं तो यहाँ पर देखिए तीन की अगर हम बात करेंगे, इंड हमारा यहाँ थ्री हंड्रेड से हो रहा है और कहीं ना कहीं स्टार्टिंग में भी तीन हमारा आएगा, जिस नंबर से इंड होगा उसमें से एक बढ़ जाता है, यानी इस नंबर पे देखिए अब हमारा तीन हो गया इक्कीस बार। पिछले वाले प्रश्न में क्या था, उसमें क्या था, एक सौ एक से स्टार्टिंग किए थे, इंड हमारा दो सौ नंबर पे हो रहा था, इसलिए दो उसमें इक्कीस बार हुआ था। यहाँ पर इंड हमारा तीन सौ से हो रहा है, इसलिए यहाँ पर कितना हो जाएगा हमारा निन्यानवे प्लस बीस तो है ही, और ये तीन हमारा इक्कीस बार आएगा, एक और हमारा बढ़ जाता है। इसके अलावा जो भी नंबर बचेंगे, जीरो है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, कोई भी नंबर बचेगा वो सभी नंबर हमारे बीस बार आते हैं। ये आप बिल्कुल अच्छे से समझ लीजिए। कभी-कभी क्या होगा कि प्रश्न जो है थोड़ा सा हल्का सा घुमा भी सकता है, जैसे यहाँ पर हमने बताया दो सौ एक से लेकर तीन सौ तक के नंबर में, ठीक है ना। अब कभी-कभी क्या करेगा प्रश्न में आपसे ये भी पूछ लेगा कि बताइए दो सौ से, अगर आपसे पूछ लेता है दो सौ से थे, ठीक है ना, दो सौ से नंबर से लेकर तीन सौ के बीच में जीरो कितनी बार आता है, तो आप यहाँ पर देखिए दो जीरो आपको और बढ़ाना होगा, यानी यहाँ बीस बार तो हमारा हो ही रहा था, अगर दो सौ से स्टार्टिंग कर देंगे तो दो जीरो हम और काउंट कर देंगे, यानी बाईस बार हम बता देंगे, ठीक है ना। अगर यहाँ पर देखिए दो सौ से अगर हम पूछ लेते हैं तीन सौ के बीच में दो कितनी बार आएगा, तो यहाँ पर देखिए दो सौ एक से स्टार्टिंग कर रहे थे, लेकिन दो सौ में भी एक दो आएगा, तो इस प्रकार इसका आंसर हम फिर हम बताएंगे एक सौ बीस बार। कितनी बार बताएंगे, एक सौ बीस बार। तो प्रश्न को आप सावधानी पूर्वक याद रखिएगा कैसे करना है। अगर दो सौ से पूछेगा तो फिर एक दो हमारा दो सौ का भी तो काउंट होगा। ये, ये हम जो सीरीज बता रहे हैं ये दो सौ एक से लेकर तीन सौ तक के बीच में, ये भी याद रखिएगा। इस तरीके से प्रश्न में कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं।
हाँ, यहाँ पर देखिए दोस्तों, आरआरबी एनटीपीसी जो 10 जनवरी 2021 के सेकेंड शिफ्ट में एग्जाम हुआ था उसमें ये प्रश्न दोनों पूछे गए थे। यहाँ पर देखिए पूछा गया था 301 से लेकर 399 तक के नंबर में तीन कितनी बार आता है। अभी हमने जस्ट बताया है। यहाँ पर देखिए 301 यानी सैकड़े में तीन तीन तो आएगा ही निन्यानवे बार। और अगर हम बात करते हैं तीन सौ एक यानी एक से लेकर निन्यानवे तक की अगर हम बात करते हैं तो तीन बोलेंगे बीस बार, यानी ओवरऑल देखा जाए जोड़ के तो टोटल हमारा कितनी बार आएगा, एक सौ उन्नीस बार आएगा। आप डायरेक्ट याद रख सकते हैं तीन सौ एक से तीन सौ निन्यानवे के बीच अगर जो नंबर स्टार्टिंग है हंड्रेड में, अगर वही नंबर लास्ट में भी एंड हो रहा है तो ऐसे केस में हमेशा एक सौ उन्नीस बार हमारा क्या होता है, तीन नंबर होंगे। अगर इसी प्रश्न में ये पूछ लिया होता तीन सौ से लेकर तीन सौ निन्यानवे के बीच में तीन कितनी बार आएगा, तो फिर आपका आंसर एक सौ बीस बार हो जाएगा, क्योंकि तीन सौ में भी एक हमारा तीन काउंट हो जाएगा। चलिए दोस्तों, समझ रहे होंगे, उम्मीद है। तो इस तरीके से इस प्रश्न का आंसर हमारा कितना होगा, एक सौ उन्नीस बार आएगा। ये भी याद रखिएगा, हम जो सीरीज बता रहे हैं तीन सौ एक से लेकर तीन सौ निन्यानवे तक। दूसरा प्रश्न पूछा गया था पाँच सौ से लेकर पाँच सौ निन्यानवे तक ऐसे कितने नंबर हैं जो पाँच से विभाज्य हैं। अब देखिए पाँच से विभाज्य होने का हमने बताया है रूल कैसे निकालते हैं। सबसे पहले देखिए ये तो पाँच से हमारा कट रहा है, जो पहला नंबर स्टार्टिंग में कटे पाँच सौ वो लिख लेंगे, और हमें अब लास्ट वाला नंबर चाहिए। लास्ट वाला हमें पता है पाँच सौ निन्यानवे जो होता है पाँच से नहीं कटेगा। अगर इससे एक नंबर कम करते हैं पाँच सौ अट्ठानवे वो भी नहीं कटेगा। पाँच के देखिए डिविजिबिलिटी होती है, आखिरी का अंक जीरो हो या पाँच हो तभी हमारा पाँच से कटेगा। तो यहाँ पर लास्ट नंबर हमारा पॉसिबल क्या हो सकता है, नब्बे, यानी यहाँ पर हम लिख सकते हैं कितना, यहाँ पर पंचानवे लिख सकते हैं, पंचानवे क्योंकि नब्बे भी होगा पंचानवे, यानी इसके नियरेस्ट कौन सा होगा, पाँच सौ पंचानवे। अब देखिए दोस्तों, जब भी कभी प्रश्न पूछे पाँच से विभाज्य है, तीन से विभाज्य है, चार से विभाज्य है, किसी भी प्रकार से पूछ सकता है। बस आपको ये देखना है जिसके जिसके बीच में पूछेगा उसके नियरेस्ट या शुरू का आखिरी का नंबर चेक कर लीजिएगा, वो नंबर उसी नंबर से कटना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए पाँच से ये भी कटेगा, पाँच से ये भी कटेगा, और पाँच सौ और पाँच सौ निन्यानवे के बीच में ही ऐसे नंबर हो गए, ठीक है ना। पाँच सौ से लेकर पाँच सौ निन्यानवे तक, ठीक है ना। तो पाँच सौ से स्टार्टिंग करनी थी और पाँच सौ निन्यानवे तो होगा नहीं, पाँच सौ पंचानवे तक होगा। अब यहाँ पर देखिए पाँच की अगर हम बात कर रहे हैं तो निकालते कैसे हैं, देखिए नंबर कैसे निकालेंगे, नंबर का एक फार्मूला है, ये तो याद रखिए। अंतिम पद में से पहले वाले पद को हम पहले घटा देंगे, ये हमारा पहला पद होगा, ये हमारा अंतिम पद होगा। अगर आप फार्मूला टाइप लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं एल माइनस ए जो इनका डिफरेंस है, अब देखिए यहाँ पर पाँच से डिवाइड है, इसका मतलब अगला नंबर हमारा कौन सा आएगा, पाँच सौ पाँच आएगा, फिर पाँच सौ दस आएगा। यानी दोस्तों इनमें अंतर हमेशा पाँच पाँच का ही आएगा, जिस नंबर से डिवाइड करेंगे वही हमारा अंतर होता है। यानी उससे हम क्या करेंगे, डिफरेंस से डिवाइड कर देंगे, जितना दोस्तों आएगा उसमें से एक बाद में हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। बस यही चीज़ है। अगर आप फार्मूले बेस में अगर आपको कठिन लगता है तो आप मुजबानी याद रख सकते हैं। आखिरी वाले नंबर में से पहले वाले नंबर को माइनस करेंगे, पाँच सौ पंचानवे में पाँच सौ माइनस करेंगे तो आप कहेंगे पंचानवे आएगा। अगर हम डिफरेंस की बात करते हैं, डिफरेंस यानी इन दोनों में पाँच पाँच के जिससे विभाज्य होता है वही डिफरेंस होता है, तो पाँच से भाग देंगे तो आप कहेंगे उन्नीस आएगा। लेकिन फार्मूले में बाद में क्या करना है, एक हमें और जोड़ना है, इसी में से एक और जोड़ देंगे तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा बीस। यानी कितने ऐसे नंबर होंगे जो पाँच से विभाज्य होंगे, हम बता देंगे बीस ऐसे नंबर होंगे जो हमारे पाँच से विभाज्य होंगे। तो चलिए दोस्तों, ये थोड़ा जनरली चीज़ें थी, आपको अगर पता है तो आप अच्छे से कर सकते हैं। इसी में देखिए दोस्तों, अगर ये प्रश्न पूछ लेता है, थोड़ा देख लीजिए आप, यहाँ पर अगर ये पूछ लेता है कि ये बताइए एक से लेकर एक से लेकर तीन सौ के बीच, एक से लेकर तीन सौ के बीच में एक कितनी बार आया है, एक कितनी बार आएगा। अब देखिए ये अगर प्रश्न पूछ लिया जाता है एक कितनी बार आएगा। अब देखिए एक से लेकर सौ तक की अगर हम बात करते हैं, एक से लेकर सौ तक की अगर हम बात करते हैं तो इसमें एक हमारा कितनी बार आया था, इक्कीस बार आया था। कितनी बार आया था, इक्कीस बार आया था, ठीक है ना, प्लस। अगर हम बात करते हैं एक सौ एक से लेकर एक सौ एक से लेकर दो सौ के बीच में, अभी आपने बताया था एक सौ एक से लेकर दो सौ के बीच में हमारे कितनी बार आए थे, एक सौ उन्नीस बार आए थे। कितनी बार आए थे, एक सौ उन्नीस बार हमारे एक आए थे, ठीक है ना। अगर हम दोस्तों बात करते हैं दो सौ एक से लेकर दो सौ तक हो गया है, अगर हम दो सौ एक से लेकर तीन सौ तक के बीच में बात करते हैं तो एक हमारा बीस बार आता है। कितनी बार आता है, बीस बार आता है। अब दोस्तों एक से लेकर तीन सौ तक के पूछा गया है, सभी को जोड़ के हम बता देंगे बीस और इक्कीस इकतालीस होता है, यानी एक सौ उन्नीस में दोस्तों इकतालीस जोड़ देंगे, नौ एक दस, चार एक पाँच और एक छः, एक सौ साठ बार। यानी इस प्रश्न का सही आंसर कितना हो जाएगा, एक सौ साठ बार। तो दोस्तों अगर आपको ये लॉजिक पता रहेगा तो आप तेज़ी से कर लेंगे, समय भी कम लगेगा, ठीक है ना। आप इसको घर पे और प्रैक्टिस कर लीजिएगा ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट है और अच्छे से मजबूत हो जाए। दोस्तों अगर वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो सभी लोग लाइक शेयर भी कर दीजिए।